हेलो गाइस, ये वीडियो का पार्ट टू है। पार्ट वन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहाँ पर जा कर के देख सकते हैं। हिस्ट्री के अंदर पूरे चैप्टर में हमें कुछ बातें पढ़नी होती हैं और कुछ बातें हमें नहीं पढ़नी होती हैं। तो जो बातें हमें नहीं पढ़नी होंगी वहाँ पर मैं रेड कलर का सिंबल लगा दूंगा, आप उसे समझ जाइएगा और बाकी सब हम पढ़ेंगे। इस पूरी वीडियो के एंड होने के बाद और इसका फर्स्ट पार्ट देखने के बाद आपको ऐसा फील होगा कि हिस्ट्री इतनी टफ नहीं है जितना आप लोगों को लगता है। चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर रेड लगा दिया है, ये सब चीज़ें आपको नहीं पढ़नी है। स्टार्ट करते हैं। चौंदड़ो। अब चौंदड़ो जो है वो एक जगह का नाम है। यह मोहनजोदड़ो की तुलना में एक बहुत छोटी बस्ती है। यानी चौंदड़ो जो है वो भी एक बस्ती है और मोहनजोदड़ो ये भी एक बस्ती है, लेकिन मोहनजोदड़ो काफ़ी बड़ी बस्ती है और चौंदड़ो छोटी बस्ती है। मोहनजोदड़ो जो है वो 125 हेक्टेयर क्षेत्रफल यानी एरिया में फैला हुआ क्षेत्र है, जबकि चौंदड़ो सात हेक्टेयर बहुत छोटा है जो कि इसमें फैला हुआ एक क्षेत्र है यानी एक बस्ती है। चौंदड़ो जो लगभग पूरी तरह से शिल्प उत्पादन में संलग्न थी। शिल्प कार्यों में मनके बनाना, शंख की कटाई, धातु कर्म, मोहर निर्माण तथा बाट बनाना सम्मिलित थे। जो चौंदड़ो बस्ती थी वो थी तो बहुत छोटी, लेकिन काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट थी। क्यों? क्योंकि वहाँ पर शिल्प उत्पादन होता था। चौंदड़ो शहर के अंदर जो लोग थे वो शिल्प उत्पादन करते थे। अब आप ये पूछेंगे कि शिल्प उत्पादन में क्या-क्या काम आते हैं, तो लिखा पड़ा है कि शिल्प कार्यों में मनके बनाना, यानी यहाँ के लोग मनके बनाते थे, शंख की कटाई करते थे, धातु कर्म, धातु माने लोहा, चांदी, सोना, इन सब चीज़ों को पीट पीट करके इनसे औजार या फिर जो भी आभूषण बनाते थे, मोहर बनाते थे और बाट बनाते थे। बाट जैसा कि आपको पिक्चर में दिख ही रहा है, एक किलो का बाट, दो किलो का बाट जो आजकल हम यूज़ करते हैं, ये सब चीज़ें भी वहाँ के लोग बनाते थे। तो ये जो कार्य है, पेपर में कई बार पूछा जाता है वन मार्क्स में कि शिल्प कार्य के तीन नाम बताइए या दो नाम बताइए, तो फिर आप इनमें से बता देंगे। तो ये जो शिल्प कार्य थे ये चौंदड़ो शहर के अंदर वहाँ के लोग करते थे, इसलिए चौंदड़ो जो था वो छोटा होते हुए भी काफ़ी महत्वपूर्ण था। तो ये टॉपिक तो हमने पढ़ लिया। अब इसके नीचे देखते हैं हम। अब हम पढ़ेंगे कि जो मनके होते हैं, मनके क्या होते हैं। देखो आपको ये पिक्चर में दिखाई दे रहा है, ये जो मोती हैं छोटे-छोटे से, इन्हें ही मनके बोलते हैं। और इस माला में भी देखिए आप, ये जो आपको ब्राउन कलर के दिख रहे हैं गोल गोल से, ये मनके हैं। तो मनके अलग अलग चीज़ों से बन, बनते हैं अलग अलग डिज़ाइन के होते हैं। तो मनके माने छोटे छोटे दाने जिनसे मिलकर के माला बनती है। मैंने फर्स्ट वीडियो में बताया भी था। लेकिन मनके जो होते हैं वो किन किन चीज़ों से बन सकते हैं, क्वेश्चन यहाँ पर यह है। तो लिखा है मनकों के निर्माण में प्रयुक्त पदार्थों की विविधता उल्लेखनीय है। यानी मनके जो हैं उनका जो निर्माण होता था, वो बनते थे, वो अलग अलग तरीकों की चीज़ों से बनते थे। अब मनके कितने तरीकों की चीज़ों से बनते थे? तो मनके मोस्टली जो हैं वो चार तरह की चीज़ों से बनते थे। कितने तरह की चीज़ों से मनके बनते थे? चार तरह की चीज़ों से। आप देख सकते हैं यहाँ पर पहली चीज़ थी पत्थर, दूसरी चीज़ थी धातुएं, तीसरी चीज़ थी शंख और चौथी चीज़ थी मिट्टी। तो जो मनके थे वो चार तरह की चीज़ों से बनते थे, पत्थर, धातुएं, शंख और मिट्टी। अब पत्थर में कौन-कौन से पत्थर थे जिनसे मनके बनते थे? तो लिखा पड़ा है यहाँ पर, आप देख रहे हैं, कार्लियन, ये फोटो है उसकी, जैस्पर, ये फोटो है उसकी, स्पेटिक, ये फोटो है उसकी, क्वार्टज, ये फोटो है उसकी, और सेलखड़ी, ये फोटो है उसकी। तो इस तरह के पत्थरों से मिलकर के मनके बनते थे। अब बात दूसरी कि कौन-कौन से धातुओं से बनते थे मनके, तो तांबा, कांसा और सोना, इन तीन धातुओं से मनके बनते थे। तीसरा पॉइंट था शंख। तो आपको पता ही है शंख क्या होता है, समुद्रों में निकलता है जो शंख, उसी को शंख बोलते हैं। तो उनसे भी मनके बनते थे। और चौथा पॉइंट था हमारा मिट्टी। कौन कौन सी मिट्टी से बनते थे शंख? एक तो फयांस मिट्टी और एक पकी हुई मिट्टी। तो इनसे बनते थे हमारे मनके। तो पेपर में कई बार पूछता है कि मनकों के निर्माण में उपयुक्त होने वाले पदार्थों को बताइए, तो आप ये सब चीज़ें वहां पर लिख देंगे एज इट इज. ठीक है, अब हम देखते हैं आगे। तो लिखा है कुछ मनके दो या उससे अधिक पत्थरों को आपस में जोड़कर बनाए जाते थे। यानी जो कुछ दाने थे, कुछ मनके जो थे, वो दो या दो से अधिक पत्थरों को जोड़ करके आपस में बनाए जाते थे। जैसे कि कार्नियल और जैस्पर को मिक्स कर दिया, या स्पिटिक और क्वार्टज को मिक्स कर दिया, या जैस्पर और स्पिटिक को मिक्स कर दिया। तो कुछ दो या दो से अधिक पत्थरों को जोड़ करके भी कई बार दाने यानी मनके बनाए जाते थे। और कुछ सोने के टॉप वाले पत्थर के होते थे, यानी कुछ मनके होते थे जिन पर सोने की, सोने की परत चढ़ी रहती थी।
इनके कई आकार होते थे। अब मनकों के आकार कैसे कैसे होते हैं, यानी मनके क्या ज़रूरी है हमेशा गोल होंगे, पढ़ते हैं। मनके चक्राकार, बेलनाकार, गोलाकार, ढोलाकार तथा खंडित, इतने सारे आकारों के हमारे मनके हुआ करते थे। तो आपने देखा मनकों का कितना बड़ा टॉपिक है यहाँ पर। ये पेपर में कई बार पूछा जाता है कि मनकों के प्रकार बताइए, या फिर मनके जो थे उनको बनाने में किस तरह के सामान यूज़ किए जाते थे ये बताइए, या फिर सीधे एक क्वेश्चन आ जाता है कि मनकों के ऊपर संक्षिप्त टिप्पणी दीजिए एट मार्क्स में। तो फिर वहाँ पे हमें मनकों के बारे में बहुत कुछ लिखना होता है। अभी मनकों के बारे में ख़त्म नहीं हुआ, आगे बढ़ते हैं। देखिए तो आगे यहाँ पर हमें लिख रहा है, ये हमें नहीं पढ़ना, हम यहाँ से पढ़ते हैं। मनके बनाने की तकनीकों में प्रयुक्त पदार्थों के अनुसार भिन्नताएं थीं। यानी जो मनके थे उनको बनाने का जो तरीका था, हमने ये तो पढ़ लिया कि किन किन चीज़ों से मनके बनाए जाते थे, पत्थर, धातु, शंख, मिट्टी। लेकिन अब यहाँ ये बताया जा रहा है कि जिन चीज़ों से मनके बनाए जाते थे उनको बनाने में जो पदार्थ प्रयुक्त होता था उसकी भिन्नताएं अलग-अलग थी। यानी कि मनकों को बनाने के अंदर जिन पदार्थों को यूज़ किया जाता था वो तो ठीक है, लेकिन मनकों को बनाने का तरीका अलग-अलग था। हर तरह का मनका जो था वो अलग-अलग तरीके से बनाया जाता था। कुछ मनके सेलखड़ी चूर्ण के लेप को सांचे में ढालकर तैयार किए जाते थे। सेलखड़ी एक पत्थर है, आपको मैंने अभी फोटो भी दिखाई थी उसकी, ये रही उसकी फोटो। तो सेलखड़ी जो पत्थर था उसको कूट करके पहले उसका चूर्ण बना लिया, चूर्ण बना लिया जाता था उस पत्थर का, यानी पाउडर बना लिया जाता था। फिर थोड़ा सा उस पत्थर, उस चूर्ण के अंदर हम पानी डाल देते थे तो वो लेप बन जाता था। ये उसे बोलते थे सेलखड़ी के पत्थर का लेप। तो उस लेप से कई बार हम मनके तैयार करते थे। ठीक है, अब आपको इसमें से कुछ भी नहीं पढ़ना। अब देखिए आगे क्या लिखा हुआ है, पुरातत्वविदों, मैंने आपको बताया था पुरातत्वविद कौन होते हैं, वो लोग जो हड़प्पा सभ्यता या पुरानी चीजों की खोज पड़ताल करते हैं। पुरातत्वविदों द्वारा किए गए प्रयोगों से यह दर्शाया है कि कार्नियल का लाल रंग पीले रंग के कच्चे माल तथा उत्पादन के विभिन्न चरणों में मनकों को आग में पकाकर प्राप्त किया जाता था। यह कार्नियल की फोटो है, आप लोग देख रहे हैं, लाल रंग का पत्थर है ये। तो पुरातत्ववादियों का यह मानना था कि जो कार्नियल का पत्थर था वो लाल रंग का इसलिए था क्योंकि उसे बनाने के लिए पीले रंग के कच्चे माल का इस्तेमाल किया जाता था। यानी कार्नियल के पत्थर को बनाने के लिए पीले रंग के कच्चे माल का इस्तेमाल किया जाता था तथा कार्नियल पत्थर के जो मनके थे उन्हें आग में पकाया भी जाता था, उन्हें आग में भूंजा भी जाता था। यानी पहले पीले रंग का कच्चा माल लिया जाता था, उससे मनके यानी दाने बनाए जाते थे और फिर उस पीले रंग के पत-, पीले रंग के कच्चे माल से जो मनके बनाए जाते थे उनको आग में पकाया जाता था, जिससे वो जो मनका था पीले रंग का वो लाल हो जाता था आग में पक करके, और फिर हम उसे बोलते थे कार्नियल पत्थर, जो कि लाल रंग का होता है।
उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा, लेकिन इसके बाद भी काम पूरा नहीं होता था। पत्थर के पिंडों को पहले अपरिष्कृत आकारों में तोड़ा जाता था और फिर बारीकी से शल्क निकालकर इन्हें अंतिम रूप दिया जाता था। यानी जब वो पीले रंग का पत्थर आग में पकने के बाद लाल बन जाता था, उसके बाद उस पत्थर को, उस पत्थर के टुकड़ों को, पिंडों का मतलब यहाँ पे टुकड़ों से है, उस पत्थर के टुकड़ों को पहले अपरिष्कृत आकारों में तोड़ा जाता था। अपरिष्कृत का मतलब होता है ज़रूरत के हिसाब से, यानी जैसे जिसको ज़रूरत होती थी इंसान को, उस तरीके से वो उस पत्थर के पिंडों को यानी टुकड़ों को आकारों में तोड़ लेता था, चाहे गोल हो या चौकोर हो। उसके बाद उस पर बारीकी से शल्क निकाल कर इन्हें अंतिम रूप देता था। यानी उसके बाद वो बंदा जो था वो क्या करता था, उस पत्थर के पिंडों पर कुल्हाड़ी से या फिर छैनी हथौड़े से वो कुछ निशान बनाता था। आपने देखा होगा कि कुछ पत्थर होते हैं, उनको काट छाट करके उन पे मूर्तियां बना दी जाती हैं। आपने देखा है ना पत्थरों की मूर्तियां कैसे बनती हैं, पत्थर पर ही काट छाट करके मूर्तियां बना दी जाती हैं। तो उस तरह से काट छाट वो इंसान उन पत्थरों पर करता था। उसके बाद उन पत्थरों की घिसाई, पॉलिश होती थी और फिर उन पत्थरों में छेद भी किया जाता था ताकि पत्थर देखने में और भी थोड़ा सुंदर लगे। छेद भी उन पत्थरों में थोड़ा बहुत किया जाता था। तो ये सभी प्रक्रिया जब पूरी हो जाती थी तब वो लाल रंग का जो कार्नियल था वो बन करके तैयार होता था। आपको समझ में आया कि कार्नियल का पत्थर कैसे तैयार होता था? तो एग्जाम में पूछा जा सकता है। चौहदड़ो, लोथल और हाल ही में धोलावीरा, ये तीन जगहों का नाम है, चौहदड़ो, लोथल और धोलावीरा से छेद करने के विशेष उपकरण मिले हैं। यानी इन तीन जगहों से छेद करने वाले मशीनें मिले हैं, छेद करने वाले उपकरण मिले हैं। तो इनसे ये पता चलता है कि कार्नियल पत्थर यानी शिल्प कला या शिल्प उत्पादन इन तीनों शहरों में किया जाता था। ठीक है, चंदोड़ो, लोथल और धोलावीरा में। उसके बाद यह हमें नहीं पढ़ना। आगे लिखा है नागेश्वर तथा बालाकोट, ये दो जगहों का नाम है। ये दोनों बस्तियां समुद्र तट के समीप हैं, यानी नागेश्वर और बालाकोट ये दोनों ही बस्तियां जो हैं ये समुद्र के किनारे बसे हुए हैं। ये शंख से बनी वस्तुओं जिसमें चूड़ी, करछियां तथा पच्चीकारी, चूड़ी, करछियां, पच्चीकारी, ये तीनों ही चीज़ों के नाम हैं, ये शंख से बन, बनती हैं। तो ये शंख से बनी वस्तुओं जिनमें चूड़ी, करछियां, पच्चीकारी की वस्तुएं सम्मिलित हैं के निर्माण के विशिष्ट केंद्र थे। यानी अगर एग्जाम में आता है कि चूड़ी, करछियां और पच्चीकारी ये तीनों सामान किस जगह पर बनते थे, तो आप आंसर देंगे नागेश्वर और बालाकोट। ठीक है, तो ये उनके विशिष्ट केंद्र थे जहां से यह माल दूसरी वस्तुओं तक ले जाया जाता था। यानी नागेश्वर और बालाकोट से ही चूड़ियां, करछियां और पच्चीकारी बनाई जाती थी और फिर उनको फिर उनको दूसरी वस्तुओं तक ले जाया जाता था। दूसरी बस्तियां जैसे हड़प्पा, मोहनजोदाड़ो, यहाँ पर उन चीज़ों को ले जाया जाता था नागेश्वर और बालाकोट से बना करके। ओके, तो आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा।
अब इसके आगे हमें नहीं पढ़ना है ये। अब हम आगे चलते हैं, यहाँ से पढ़ते हैं अब हम। शिल्प उत्पादन के केंद्रों की पहचान के लिए पुरातत्विक, पुरातत्विक आपको मैंने बताया था, वो लोग जो हड़प्पा या मोहनजोदड़ो की खोज उन्होंने की थी, पुराने जमानों की जो सामानों की खोज करते हैं। तो शिल्प उत्पादन के केंद्रों की पहचान के लिए पुरातत्वविद सामान्यतः निम्नलिखित को ढूंढते हैं: प्रस्तर पिंड, पूरे शंख, तांबा अयस्क, कच्चा माल, औजार, अपूर्ण वस्तुएं, त्याग दिया गया माल तथा कूड़ा करकट। यानी कि पुरातत्वविद जो लोग हैं उन्हें कैसे पता चलता था कि ये जो शहर है यहाँ पर पहले शिल्प उत्पादन हुआ करता होगा? कैसे पता चलता था पुरातत्व लोगों को कि इस शहर में, चन्हुदड़ो शहर में या किसी और शहर में पहले शिल्प उत्पादन हुआ करता होगा? ये कैसे पता चलता था? तो पुरातत्व लोगों को अगर उस जगह से प्रस्तर पिंड या पूरा शंख या तांबा अयस्क, औजार, अपूर्ण वस्तुएं, त्याग दिया गया माल और कूड़ा करकट, अगर इनमें से कोई भी वस्तु या ये सारी वस्तुएं अगर पुरातत्व लोगों को कहीं पर भी पाई जाती थी तो वो कहते थे कि इस जगह पर पहले शिल्प उत्पादन हुआ करता था, क्योंकि जहाँ पर शिल्प उत्पादन होता था वहीं पर प्रस्तर पिंड, पिंड माने टुकड़े, प्रस्तर माने पत्थर, वहीं पर पत्थर के टुकड़े मिलते थे, वहीं पर शंख मिलता था, वहीं जगह पर तांबा मिलता था, उसी जगह पर कूड़ा करकट। कूड़ा करकट का मतलब होता है कि जब हम पत्थर से किसी मूर्ति को बनाते हैं तो उसमें हम काट छाट करते हैं पत्थर में, तो उसके कई सारे जो कूड़ा करकट होते हैं, जो छोटे छोटे पत्थर होते हैं, वो टूट करके वहीं पर गिर जाते हैं, जिन्हें छोड़ दिया जाता है और मूर्ति को उठा करके बेच दिया जाता है। और उन पत्थर जो टूट टूट के गिर जाते हैं छोटे मोटे, उनसे तो कोई मतलब होता नहीं है, तो उन्हें बोलते हैं कूड़ा करकट। तो जब ये सब चीज़ें किसी भी पुरातत्ववादी को किसी जगह पर मिलती हैं तो वो देख के समझ जाता है कि यहाँ पर पहले कहीं ना कहीं शिल्प उत्पादन हुआ करता होगा। तो ये सभी चीज़ें शिल्प उत्पादन की पहचान है। एग्जाम में पूछा जाएगा तो आप इसका जवाब दे देंगे। उम्मीद करता हूँ आपको ये सब समझ में आ गया होगा। यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ तक कि कूड़ा करकट शिल्प कार्य के सबसे अच्छे संकेतकों में से एक है। यानी कि अगर एग्जाम में पूछा जाता है कि यहाँ पर हमने बहुत सारे नाम पढ़े ना, देखिए हमने यहाँ पे प्रस्तर पिंड, पूरे शंख, यहाँ पर हमने बहुत सारे नाम पढ़े हैं कि अगर इनमें से कुछ भी मिलता है तो हम बोलेंगे कि वो उत्पादन के अंदर रहा होगा वो जगह पहले। लेकिन सबसे जो मेन सबूत है वो है कूड़ा करकट पत्थरों का। किनका? छोटे छोटे पत्थरों का कूड़ा करकट, जिन्हें काट छाट करते वक्त छोड़ दिया जाता था ज़मीन के ऊपर, ठीक है। तो ये सबसे मेन पॉइंट है वहाँ पर। तो यहाँ पर यही लिखा हुआ है कि यहाँ तक कि कूड़ा करकट शिल्प कार्य के सबसे अच्छे संकेतकों में एक है। यानी कूड़ा करकट जो है सबसे अच्छे तरीके से उसी से पता चल सकता है कि इस जगह पर पहले शिल्प कार्य होता था, ठीक है। फिर आपको ये सब नहीं पढ़ना है यहाँ पे और ना ही आपको ये सब भी पढ़ना है। अब यहाँ पे ये भी लिखा हुआ है कि ये टुकड़े जो थे, ये टुकड़े इस ओर संकेत करते हैं कि छोटे विशिष्ट केंद्रों के अतिरिक्त छोटे विशिष्ट केंद्र, छोटे विशिष्ट केंद्र का मतलब वही हो गया चौहुंदड़ो, ठीक है। उनके अतिरिक्त मोहनजोदाड़ो और हड़प्पा ये बड़े बड़ी बस्तियां थीं। इन जैसे बड़े शहरों में भी शिल्प उत्पादन का कार्य होता था, क्योंकि इन जगह पर भी हमें ऐसे कूड़ा करकट यानी छोटे टुकड़े मिले थे पत्थरों के टूटे हुए। ओके, अभी अगला टॉपिक है। सो, हमें इसमें कुछ भी नहीं पढ़ना है टॉपिक के अंदर, इसलिए मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है। हम आगे चलते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए आप, हड़प्पावासी जो है शिल्प उत्पादन हेतु माल प्राप्त करने के लिए कई तरीके अपनाते थे। हड़प्पावासी माने हड़प्पा के लोग। अब वहाँ पर भी शिल्प उत्पादन होता था, क्योंकि सबूत तो मिले थे कि वहाँ पर भी छोटे छोटे टुकड़े मिले थे पत्थरों के, कूड़ा करकट के वहाँ भी टुकड़े हमें मिले थे। तो इससे पता चलता है कि हड़प्पा में भी शिल्प उत्पादन होता था। लेकिन हड़प्पा में अगर शिल्प उत्पादन होता था तो शिल्प उत्पादन करने के लिए पत्थर, शंख, तांबे की ज़रूरत पड़ती है। तो ये सब चीज़ें वो लाते कहाँ थे हड़प्पा वाले, तो यही हम पढ़ेंगे। तो इसके लिए वो कई तरह की चीज़ों का इस्तेमाल करते थे, कई तरीके को इस्तेमाल करते थे। उदाहरण के लिए उन्होंने नागेश्वर और बालाकोट में, जहाँ पर शंख आसानी से उपलब्ध था, बस्तियाँ स्थापित की। आपको मैंने ऊपर पढ़ाया था अभी कि नागेश्वर और बालाकोट ये समुद्र के किनारे स्थित थे और यहाँ पर शंख पाया जाता था, जिसकी मदद से चूड़ियाँ बनती थीं और बाकी सारे सामान बनते थे। तो नागेश्वर और बालाकोट फेमस थे केवल शंख के लिए। तो क्योंकि नागेश्वर और बालाकोट जो थे वहाँ पर शंख आसानी से उपलब्ध था, इसलिए हड़प्पावासी जो थे वो अपनी बस्तियों को जानबूझ करके नागेश्वर और बालाकोट के पास में ही बसाते थे, ताकि ज़रूरत पड़ने पर वो बहुत ही आसानी से नागेश्वर और बालाकोट से शंख को प्राप्त कर सकें। इसलिए जानबूझ करके हड़प्पा सभ्यता के लोग अपनी वस्तुओं को नागेश्वर और बालाकोट के पास में बसाते थे। ऐसे ही कुछ अन्य पुरास्थल थे, जैसे अफगानिस्तान में शोरतुघई। शोरतुघई एक जगह का नाम है जो अफगानिस्तान में पड़ती है। यहाँ पर सबसे कीमती माने जाने वाला नीले रंग का पत्थर, जिसे लाल वर्ण मणि के नाम से जाना जाता है, लाजवर्त मणि जो होती है नीले रंग का पत्थर है, यह अफगानिस्तान के एक छोटे सी बस्ती शोरतगढ़ में पाया जाता है।
तो इसके पास में भी हड़प्पा सभ्यता के लोग अपनी बस्ती बसाते थे। यानी हड़प्पा सभ्यता के लोग जो थे उन्होंने अफगानिस्तान को भी नहीं छोड़ा था, वो अफगानिस्तान में जाकर के शोतुघर शहर के पास अपनी बस्ती बसा लेते थे ताकि वहाँ से वो नीले रंग के लाजवंत मणि को आसानी से प्राप्त कर सकें। उसके अलावा यहाँ पे लिखा है लोथल। लोथल भी एक जगह का नाम है। लोथल भी क्या है? एक जगह का नाम है। लोथल एक ऐसी जगह है जिसके पास गुजरात भी है और राजस्थान भी है, यानी गुजरात और राजस्थान के बीच में पड़ता है लोथल। तो हड़प्पा सभ्यता के लोगों ने अपनी बस्ती को लोथल में भी बसा लिया था, यानी हड़प्पा सभ्यता के जो लोग थे वो लोथल में भी आकर के बस गए थे। क्यों? क्योंकि लोथल के पास था गुजरात और गुजरात में मिलता था कार्नियल। कार्नियल एक लाल रंग का पत्थर है, आपको पता ही है। तो लोथल के पास है गुजरात और गुजरात के भड़ोच गांव में, गुजरात के भड़ोच शहर में, सॉरी गांव में कार्नियल नाम का पत्थर बहुत आसानी से मिल जाता था और लोथल के पास गुजरात था, इसलिए हड़प्पा के लोग लोथल में आकर के बस गए थे। उसके अलावा लोथल के पास आपका राजस्थान भी था और राजस्थान में आपका सेलखड़ी और धातु, ये दोनों चीज़ें मिलती थी। खैर सेलखड़ी जो था वो राजस्थान और गुजरात दोनों में पाया जाता था। तो कुल मिलाकर के लोथल जो शहर था उसमें हड़प्पा के लोग आकर के इसलिए बस गए थे ताकि वो आपका कार्नियल पत्थर, सेलखड़ी पत्थर और धातु, इन तीनों चीज़ों को बहुत ही आसानी से प्राप्त कर सके। तो हमें इससे समझ में ये आता है कि हड़प्पा वासी जो थे वो शिल्प उत्पादन के लिए उन्हें जिस सामान की ज़रूरत होती थी वो वो अलग-अलग जगह से लेकर के आते थे। कैसे? वहाँ पर वो जाकर के अपनी पहले बस्ती बसाते थे, उसके बाद वो वहाँ से उन सामानों को आसानी से लेकर के आते थे। तो ये तो हो गया पहला तरीका बस्ती बसाना, कि बस्ती बसा करके आप वहाँ पे उस सामान को लेकर के फिर वापस आ जाओ। दूसरा तरीका भी था कच्चा माल प्राप्त करने की, एक अन्य नीति भी थी, यानी एक और तरीका भी था हड़प्पा वालों का कच्चा माल प्राप्त करने का। इस तरीके में वो बस्ती तो नहीं बसाते थे अपनी उस जगह पर, लेकिन हाँ कुछ लोगों को एक टीम के रूप में वहां पर भेज देते थे। यानी हड़प्पा वाले क्या करते थे, पंद्रह बीस लोगों की एक टीम बनाते थे, पंद्रह बीस नहीं मान लो तीस चालीस लोग की एक टीम बनाते थे और उस टीम को वो भेज देते थे अभियान के नाम से। किस नाम से? अभियान। अभियान का मतलब यहाँ पर है तीस चालीस लोगों की टीम। वो टीम जाती थी जहाँ पे उन्हें जाना होता था और वहां पर जाकर के वो वहां के लोगों से घुल मिल जाते थे और उनसे वो सामान को जो उन्हें चाहिए होता था खरीद करके वापस अपनी जगह पे आ जाते थे। जैसे लिखा है यहाँ पर राजस्थान के लिए खेचड़ी अचल तांबे के लिए, पेपर में आएगा एक नंबर का, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि तांबा कहाँ मिलता है सबसे ज़्यादा उस जमाने में। तो इसका आंसर है राजस्थान में एक जगह है खेतड़ी अचल, जहां पर सबसे ज़्यादा तांबा पाया जाता है। दूसरा एग्जाम्पल है सोना। सोना मिलता था उस समय सबसे ज़्यादा दक्षिण भारत में। तो इन दोनों ही जगह पर, खेतरी अचल में और दक्षिण भारत में हड़प्पा सभ्यता के जो लोग थे वो अभियान भेजते थे और वो अभियान जो था वो वहाँ पर जाकर के वहाँ के लोगों से घुल मिल जाता था और अपना सामान लेकर के वापस आ जाता था। इन अभियानों के माध्यम से स्थानीय समुदाय के साथ संपर्क स्थापित किया जाता था। यानी अभियान के लोग वहाँ पर जाकर के वहाँ के जो स्थानीय लोग थे उनसे घुल मिल जाते थे, अपना संपर्क स्थापित करते थे और फिर सामान लेकर के वापस आ जाते थे। ठीक है, इन इलाकों में यदा कदा मिलने वाली हड़प्पाई पुरातत्व वस्तुएं ऐसे संपर्कों की संकेतक हैं। यानी पुरातत्व लोगों को, पुरातत्व लोग कौन होते हैं? जो पुरानी चीज़ों की खोज करते हैं। उन्हें कैसे पता चला कि हड़प्पा सभ्यता के लोग जो थे वो राजस्थान जाते थे, वो दक्षिण भारत में जाते थे? बहुत आसानी से, क्योंकि पुरातत्व लोगों को वहाँ से पुरा वस्तुएं मिली हैं, यानी पुरानी चीज़ें मिली हैं जो कि हड़प्पा सभ्यता की हैं। यानी पुरातत्व वस्तुओं ने जब राजस्थान और दक्षिण भारत में खुदाई करी तो उन्हें वहाँ पर पुरातत्व वस्तुएं मिली, पुरानी वस्तुएं मिली हड़प्पा सभ्यता की, जो इस बात की ओर संकेत करती हैं, इशारा करती हैं कि कभी ना कभी हड़प्पा सभ्यता के लोग यहाँ पर जरूर आए होंगे। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। खेतड़ी क्षेत्र में मिलने साक्ष्यों को पुरातत्विक ने गड़ेश्वर जोधपुर संस्कृति का नाम दिया है। यानी खेतड़ी अचल जो इलाका है राजस्थान का, जहाँ पर तांबा सबसे ज़्यादा पाया जाता है, वहाँ पर जो सबूत मिले हैं, साक्ष्य मिले हैं हड़प्पा सभ्यता के लोगों के, उनको पुरातत्व लोगों ने गड़ेश्वर जोधपुर संस्कृति का नाम दिया है। क्या कहा है उन चीज़ों को? गड़ेश्वर जोधपुरा संस्कृति। इस संस्कृति के विशिष्ट मृदभांड हड़प्पाई मृदभंडों से भिन्न थे। यहाँ तांबे की वस्तुओं की असाधारण संपदा मिली। यानी कि राजस्थान के अंदर जो खेतड़ी अचल है, वहाँ पर जब खुदाई करी तो पुरातत्व लोगों को मृदभांडे मिली। मृदभांड का मतलब होता है चिकनी मिट्टी के बर्तन, मिट्टी के बर्तन और पत्थर के बर्तन। मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में बताया था, ये होता है मृदभांड का मतलब। तो राजस्थान के जब खेतड़ी अचल जगह पर खुदाई की गई तो वहां पर जो मृदभांड मिली वो थी तो हड़प्पा सभ्यता की ही, लेकिन वो बिल्कुल डिट्टो हड़प्पा सभ्यता से एकदम से मैच नहीं खाती थी। कुछ कुछ वैसी थी हड़प्पा सभ्यता की तरह वो मृदभांडें, लेकिन कुछ कुछ वो उनकी तरह नहीं थी। इसलिए उन मृदभांडों को, उन पुरावस्तुओं को हड़प्पा संस्कृति ना कह करके इन लोगों ने गढ़ेश्वर जोधपुरा संस्कृति का नाम दिया था। ओके, और वहां पर तांबा भी बहुत मिला था। ये तो आम बात है, क्योंकि खेतड़ी अचल जो था, राजस्थान का जो इलाका था खेतड़ी अचल, वहां पर तांबा तो बहुत फेमस था, इसलिए वहां तांबा तो मिलेगा ही मिलेगा। ठीक है, तो ये हमने पढ़ लिया, अब हमें ये सब नहीं पढ़ना है। आगे चलते हैं। तो आगे ये है, लिखा है सुदूर क्षेत्रों से संपर्क।
हमने अभी एक ऊपर एग्जाम्पल देखा था कि हड़प्पा संस्कृति के कुछ पुरा वस्तुएँ जो थी, पुरानी वस्तुएँ जो थी, वो राजस्थान और दक्षिण भारत में पाई गई थी, जिससे पता चलता है कि हड़प्पा सभ्यता के लोगों के संपर्क, कांटेक्ट दूर जगहों पर बसे लोगों के साथ में थे। कुछ और उदाहरण भी हम पढ़ेंगे यहाँ पर उसी चीज़ को लेकर के, जिनसे ये कंफर्म हो जाएगा कि हड़प्पा सभ्यता के लोग वाकई में दूर बैठे लोगों के साथ में भी संपर्क करते रहते थे। हाल ही में पुरातत्विक खोजें इंगित करती हैं कि तांबा संभवतः अरब प्रायद्वीप के दक्षिणी पश्चिमी छोर पर स्थित ओमान, ये ओमान एक जगह का नाम है जो अरब देश में पाया जाता है, वहाँ से लाया जाता था। यानी कि एक तो तांबा राजस्थान से लेकर के आते थे हड़प्पा सभ्यता के लोग, दूसरा अरब देश में एक जगह थी ओमान, वहाँ पर भी तांबा बहुत ज़्यादा तादाद में मिलता था, तो हड़प्पा सभ्यता के लोग ओमान में भी जाते थे और वहाँ से भी तांबा लेकर के आते थे। इस बात के भी सबूत मिले हैं। इससे यह तय हो गया था कि हड़प्पा सभ्यता के लोग सुदूर बैठे लोगों से, दूर बैठे लोगों से भी संपर्क बनाए रखते थे। ऑलराइट, रासायनिक विश्लेषण दर्शाते हैं कि ओमानी तांबे तथा हड़प्पाई पुरा पुरावस्तुएँ दोनों से निकल के अंश मिले हैं, जो दोनों के साझा उद्भव की ओर संकेत करते हैं। अब पता कैसे चला? तो इसका बारे में यहाँ लिखा हुआ है कि हड़प्पा सभ्यता की जब खुदाई की गई तो हड़प्पा सभ्यता में कुछ पुरा वस्तुएँ मिली, पुरानी वस्तुएँ तांबे की। वो जो तांबे की वस्तुएँ जो हड़प्पा सभ्यता में खुदाई के टाइम मिली पुरा वस्तुएँ, वो ओमान के तांबे से बिल्कुल मैच खाती थी। यानी ओमान का जो तांबा था और हड़प्पा की जो खुदाई करने में हमें पुरावस्तुओं में जो तांबा मिला था, वो दोनों काफ़ी हद तक समान थे, एक जैसे थे। तो इससे ये अंदाज़ा लगाया गया कि ये जब दोनों तांबे एक जैसे हैं तो पक्का ये दोनों तांबे एक जगह से ही निकले होंगे। इनका उद्भव, उद्भव माने निकलना, ये दोनों तांबे एक जगह से ही निकले होंगे। और इसीलिए ये कहा गया कि हड़प्पा सभ्यता के लोग थे वो ओमान जाते थे, वहाँ से तांबा लेकर के आते थे अपने यहाँ पर, इसलिए उनके यहाँ का तांबा, ओमान के यहाँ का तांबा हड़प्पा सभ्यता वाले लोगों के यहाँ पे पाया गया होगा। ठीक है, उसके बाद लिखा है एक विशिष्ट प्रकार का पात्र, एक विशिष्ट प्रकार का पात्र अर्थात एक बड़ा हड़प्पाई मर्तबान। ये देखो ये फोटो है उसकी, हड़प्पाई मर्तबान की, काले रंग का। तो एक विशिष्ट प्रकार का पात्र, एक बड़ा हड़प्पाई मर्तबान जिसके ऊपर काली मिट्टी की एक मोती परत चढ़ाई जाती थी, ओमान स्थलों से मिला है।
ऐसी मोटी परतें तरल पदार्थों के रिसाव को रोक देती थीं। यानी कि ये फोटो में हड़प्पाई मर्तबान है, यानी ये बर्तन है एक, ये हड़प्पा सभ्यता के लोग इस बर्तन को बनाते थे और वो इस बर्तन के ऊपर काले रंग की मोटी मिट्टी की परत चढ़ा देते थे। काले रंग की जो मिट्टी होती है, अगर आप उसकी परत किसी बर्तन पर चढ़ा देंगे तो फिर उस बर्तन में अगर आप पानी रखेंगे तो वो बाहर निकलेगा नहीं, क्योंकि काले रंग की मिट्टी उस बर्तन से उस पानी को बाहर निकलने देगी नहीं, उसका वो रिसाव रोक देगी। तो ये जो बर्तन थे हड़प्पाई मर्तबान जो थे, हड़प्पाई लोग बनाते थे इनको, दुनिया में और कोई नहीं बनाता था। और जब ओमान के, ओमान अरब के अंदर जो ओमान जगह है वहाँ पर खुदाई की गई तो वहाँ पर ये हड़प्पाई मर्तबान मिले। तो इससे ये बात कंफर्म होगी कि कोई ना कोई हड़प्पाई जो था, कोई ना कोई हड़प्पा सभ्यता का आदमी वो ओमान जाता होगा, इसीलिए हड़प्पाई मर्तबान जो था ये ओमान में पाया गया था। तो ये दूसरा सबूत था इस बात का कि हड़प्पा सभ्यता के लोगों के विदेशों के साथ में भी संबंध थे, दूर बैठे लोगों के साथ में भी उनके संपर्क थे। अब ये सब हमें नहीं पढ़ना है। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें और बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। बाय।